और चलिए खबर राइपूर से है जहां विपर जोई चक्रबाद का 36 गड़बे असार अब देखने को मिल रहा है रेलबे ने तीन ट्रेनों को रद कर दिया है और पूरबंदर सालिमार एक्सप्रेस आज से 17 जूम तक रद रहेगी संत्रागाची पूरबंदर एक्सप्रेस ब्लासपूर स्टेशन पर रद रहेगी तो सालिमार ओखा एक्सप्रेस आज सुंदर नगर में सौल्ट टर्मिनेट की गई है तो बुझ सालिमार एक्सप्रेस आज एहमदाबाद से खुलेगी तो चक्रबाद को लेकर कई स्टेशनों पर एनीमो मीटर भी लगाया गया है और चले अधिक चानकारी के लिए हमारे सहे होगी कुलेश्वर पांडे सीधे हमारे साथ जुल गये हैं कुलेश्वर विपर जो चक्रबाद का सीधा सीधा असर 36 गड़ में भी देखने को मिल रहा है क्या कुछ इससे लेकर अपडेट किया गया है किस तरह का अलट जारी किया है देखिए बिल्कुल चक्रबाद का जो असर है वो साथ तरबर 36 गड़ में देखने को मिल रहा है मौसम विज्ञानी का साथ तरबर कायना है कि बहुत ज़्यादा प्रभाव तो नहीं पड़ेगा लेकि निश्ची तरबर आंसिंग जो प्रभाव है आंसिक प्रभाव 36 गड़ में भी चक्रबाद का देखने को मिलेगा फिलाल मौसम विभाग भी अलट मोट पर है समय समय पर वो अलट भी जारी कर रहे है लेकिन कहीं न कहीं इसको देखते वी रेलवे ने कुछ टेने रद की गई है तो इसका असर साब तुरबर 36 गड़ में भी देखने को मिलेगा चले शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए एक उलेश्वर अगलाल आपदा प्रबंदन के टीम को तेनात कर दिया गया है साथ ही चक्रबाद को लेकर कई स्टेशनों पर एनिमो मीटर भी लगा दिया गया है